Welcome to maths Kho Kho. In this video class six mathematics chapter eight decimal का एक्सरसाइज 8.4 को सॉल्व करेंगे। 8.4 बहुत ही आसान है। क्यों आसान है कि इससे पहले वाले वीडियो में 8.3 हमने किया था, वहाँ पर हम लोग एडिशन सीखे थे और यहाँ पर सब्ट्रैक्शन सीखना है। Decimal तो वैसा ही काम करेगा जैसे सब एडिशन में काम किया था वैसे ही सब्ट्रैक्शन में, बस फर्क ये है ना कि वहाँ पर ऐड करना था, यहाँ पर आपको घटाना है यानी सब्ट्रैक्ट करना है। ठीक है, तो आइए हम सारे क्वेश्चन को बहुत अच्छे से सॉल्व करेंगे। ठीक है, फ़र्स्ट क्वेश्चन का ए नंबर है, क्या है question? Eighteen point two five rupees from from twenty point seventy five rupees, ये आपका क्वेश्चन है। ठीक है, देख लो यही क्वेश्चन है ना। हाँ, तो देखो इस क्वेश्चन को बहुत ही आसान मेथड से करेंगे। और मैंने आप लोग को 8.3 में एक मेथड सिखाया था, वो मेथड क्या था कि पहले देखो जो Decimal से पहले होता है उसको हम वन बोलते हैं, उसके बाद टेन बोलते हैं और उसके बाद हंड्रेड बोलते हैं। बताया था ना आप लोगों को। और ये देखो ये Decimal से पहले हुआ और Decimal के बाद वाले को हम लोग टेंथ्स बोलते हैं, T E N T H, tenths, hundreds, thousands, ऐसे मैं बोलता हूँ। मैं नहीं बोलता हूँ, सब लोग बोलता है। ठीक है, आप लोग भी बोलोगे। तो ये रूल हमने 8.3 में सिखाया था और उस मेथड से आपने एडिशन बहुत ही अच्छे से किया था। अब वही रूल को यहाँ भी सीखो और सब्ट्रैक्शन बहुत अच्छे से करोगे। तो पहले मैं क्वेश्चन को रीड करता हूँ कि बोला है कि 18.25 रुपीज में से आपको 20.75 रुपीज को माइनस करना है। नहीं, इसका मतलब हुआ कि जो बीच में फ्रॉम लगा है तो इनमें से इनको माइनस करना होगा, इसमें से इसको माइनस करना है। क्यों? क्योंकि बीच में फ्रॉम लगा है। ओके, तो चलो इनको पहले लिखो। वंस की जगह पर क्या है? जीरो, तो मैं जीरो कर देता हूँ। टेन के जगह पर दो है, Decimal है तो Decimal, यहाँ भी Decimal है। अब Decimal के बाद वाले को टेंथ की जगह पर सेवन है और हंड्रेड्स की जगह पर फाइव है, तो फाइव लिख दिया। लिखने आएगा ना सबको। इनको सेपरेट करना, वन के जगह पर एट है और यहाँ क्या है हमारा टेंस की जगह पर वन है, तो मैंने यहाँ पर वन राइट कर लिया। और यहाँ Decimal है तो मैं Decimal दे दिया। समझ में आ रही है बातें ना? ठीक है, अब देखो Decimal के बाद टेंस की जगह पर क्या है, यहाँ भी क्या है, यहाँ पर टू है, तो मैं टू राइट करूँगा। हंड्रेड की जगह पर क्या है, फाइव है, तो मैं फाइव यूज करूँगा। अब इनको क्या कर दूंगा, सब्ट्रैक्ट। सब्ट्रैक्ट करना बहुत आसान है। देखो फाइव में से फाइव जाएगा जीरो, सेवन में से टू जाएगा फाइव, decimal है तो decimal. अब ये नहीं जाएगा ना, इसमें से कैरी लेंगे तो टेन टेन में से एट जाएगा टू, और ये तो वन वन हो गया, एक कैंसिल यानी ख़त्म हो गया। यानी हमारे पास जो इसका आंसर होगा वो क्या होगा, उसके पास two point five zero rupees बचेगा। ये हमारा आंसर, ठीक है। तो ए नंबर कंप्लीट हो गया। बी नंबर देखो, बी नंबर है two hundred two point fifty four या फाइव फोर बोल सकते हो, फिफ्टी फोर मीटर्स, ठीक है, from two hundred fifty metre है सिर्फ, ठीक है। ये ध्यान देना, इसमें decimal लगा ही नहीं है, तो आपको कैसे करना होगा, थोड़ा केयर करना मेरे भाई, ठीक है। सबसे पहले तो मैं जो बात आपसे बोलता हूँ कि हंड्रेड टेन ये वन, ये राइट किया करो, इधर टेन हंड्रेड और ये टेन टेंस हंड्रेड और ये थाउजेंड्स, ये राइट किया करो। उसके बाद इनमें से इनको माइनस करना है क्योंकि बीच में फ्रॉम लगा है, तो वंस के जगह पर क्या है जीरो, टेंस की जगह पर फाइव, हंड्रेड के जगह पर टू, राइट कर दिया। Decimal है नहीं है, तो decimal है या नहीं है यहाँ पर decimal लगा सकते हो, और decimal के बाद इसमें कुछ नहीं है तो आप जीरो जीरो दे सकते हो, आप जीरो जीरो देख सकते हो जब कुछ नहीं है तो। अब इनको लिखो, वंस की जगह पर टू है, टेन की जगह पर जीरो है, हंड्रेड की जगह पर टू है। अब decimal के बाद इसमें है, है तो ये फाइव और ये फोर है, ठीक है। अब इनको क्या करेंगे, अब इनको ऐड नहीं सब्ट्रैक्ट करेंगे। यहाँ पर decimal के बाद कोई जीरो का वैल्यू नहीं होता है तो आप यहाँ पर जीरो यहाँ भी दे सकते हो, तो जीरो में से जीरो जाएगा जीरो। अब यहाँ देखो ये जीरो में से फोर तो नहीं जा सकता, तो इससे कैरी लेगा, तो इसके पास भी नहीं है तो ये जाएगा इसके पास, पॉइंट के इस साइड आ जाएगा, तो ये बोलेगा भैया मेरे को दो ना, एक कैरी काम है, तो ये दे देगा, तो ये टेन हो गया। लेकिन ये फिर इसको दे देगा, तब ये नाइन बन करके ये टेन बन गया, टेन में से सिक्स जाएगा, टेन में से फोर जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और ये तो नाइन हो गया, नाइन में से फाइव जाएगा, ये फोर हो गया। Decimal है तो decimal, ये भी बेचारा टेन था क्योंकि इसमें से भी लिया था ना, तो यहाँ पे टेन में से इसको इसको दे दिया था तो नाइन हो गया, नाइन में से टू जाएगा तो हो जाएगा सेवन, ठीक है। और ये क्या बच गया, फाइव था, दे दिया है तो फोर, फोर में से जीरो जाएगा फोर, ए, और टू टू कैंसिल हमारा हो जाएगा। तो यहाँ से जो है इसका आंसर आया ये आ गया, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि forty seven rupees four six, क्योंकि पॉइंट के बाद इस decimal, decimal के बाद इस जीरो का कोई वैल्यू नहीं होता है, तो आप फोर सिक्स भी लिख करके काम चला सकते हो, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सी देखो क्या है, सी क्वेश्चन है Five point five point three six rupees है from eight point eight point four zero है, ठीक है। अब इनको करना है, ये तो बहुत आसान है। Hundred ten one, ten hundred thousand. तो देखो ये फाइव है ना, वन की जगह फाइव हो जाएगा decimal. अच्छा ये एट है ना, फ्रॉम बोला है तो पहले इसको राइट किया जाता है, तो एट है तो एट। उसके बाद टेंथ की जगह पर फोर है तो फोर मैं दे दिया। हंड्रेड की जगह पर जीरो है तो मैं जीरो दे दिया। अब इनको ऐड करेंगे, वन की जगह पर फाइव है तो फाइव, टेंथ की जगह पर क्या है थ्री, हंड्रेड की जगह पर सिक्स है तो सिक्स। इनको सब ट्रैक करो, इसमें से कैरी लेगा, टेन में से सिक्स जाएगा फोर, ये थ्री में थ्री यानी ये जीरो हो जाएगा, और decimal है तो decimal, और एट में से फाइव जाएगा ये हो जाएगा थ्री। आपका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। बहुत आसान है, बस आप लोग एक बार आ जाएगा ना तो फिर कभी भूलोगे भी नहीं आप लोग, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, डी देखता हूँ। डी क्वेश्चन क्या है आपका कि two point zero five one from, अच्छा एक किलोमीटर में है तो मैं किलोमीटर में इसको राइट कर देता हूँ, kilometre from five point two zero six metre है क्या, किलोमीटर है, किलोमीटर। तो पहले तो आपको पता है कि आ, क्या बोल रहा था, one hundred ten one, decimal के बाद टेंथ हंड्रेड थाउजेंड। तो पहले इसको राइट करूँगा, वन की जगह पर फाइव है और इधर हमारा टू जीरो सिक्स हो जाएगा, इधर हमारा टू है, ये हो जाएगा जीरो जीरो फाइव वन, यही गिवन है ना। हाँ, इनको क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट, सिक्स में से वन जाएगा फाइव, ये नहीं जाएगा तो कैरी दिया फाइव आ गया, ये वन बच गया, वन में जीरो होगा वन, decimal है तो decimal, फाइव में से टू जाएगा थ्री, ये हमारा आंसर। डी भी कंप्लीट हो गया। ई देखो, ई क्या है, zero point three one four K G from From five point two zero six, नहीं नहीं मिस्टेक हो रहा है, मैंने मिस्टेक कर दिया, यहाँ पर ये नहीं है, two point two point one zero seven K G है, ठीक है। अब इनको करो hundred ten one, tenth hundred thousand, तो इसमें देखो टू है, वन के जगह पर टू, उसके बाद ये है वन जीरो सेवन, इधर तो जीरो है तो जीरो, डिसमल के बाद थ्री वन फोर, इनको कर दो, सेवन में से फोर जाएगा तो ये आएगा थ्री, और ये नहीं जाएगा तो कैरी लिया, ये हो जाएगा नाइन, और यहाँ से तो ये कैरी लिया होगा तो ये हो गया टेन, टेन में से सेवन गया और ये बचा वन, ये हमारा आंसर, ठीक है। इस तरह से आप सब्ट्रैक्शन बना सकते हो, बहुत ही आसान होता है, ठीक है। तो बाकी का जो क्वेश्चन टू है आप खुद से बना करके देखो, आपसे बनेगा ही बनेगा, ओके।